हमारे समवाद अदा शेक इम्रान निकले राजे विधान सभा की आम जनता की चर्चा में जानने कि विधान सभा चुनाओ 2018 के लिए मदान होने के बाद आखिरकर गाओं में आम जनता क्या चर्चा करती है लेकिन उससे पहले देखिए हमारी एक खास रिपोर्ट विधान सभा चुनाओ 2018 के लिए बड़ा चुनाओी संग्राम देखने को मिला जीत का पर्चम लहरारे सभी राजेतिक पार्टियां पूरी ताकत जोक कर चुनाओ में उतरी और चुनाओ प्रचार में पूरी ताकत लगा दी भाश्पा की बात करें तो विकास के दम पर जनता का विश्वास जित कर चोथी बार सरकार बनाने का दावा कर रही है तो वही कॉंग्रेस दस दिनों में किसानों की करज माफी की गोश्णा कर कॉंग्रेस की सरकार बनाने पाल ठोक कर दावा कर रही है तो जनता कॉंग्रेस 36 गड़ जे भी पीछे नहीं पार्टी सुप्रीम का प्रयास भी किया कुरुदाताम अब से चुनावी शौ श्राबाशांत हो ना तो लाजबी बात है अब सबको परिणाम का बेसबरी से इंतजार है मदान के बाद आम जंता अब अपने काम काज में व्यास्तो गई है और दो वक्त की रोटी के लिए मेहनत कर रही है लेकिन आम जंता अपने काम से थोड़ा वक्त निकाल कर चुनावी चर्चा में जुड़ जाती है सुबह शाम गाओं की जंता चोक चुराहों पर बेट कर कई तरह की मेत्वपून चर्चा करती है ग्रामिनों की चर्चा से कई तरह की बाद छंकर निकलती है जो बेहदी खास होती है इसी चर्चा को समझने और आप तक पहुँचाने हमारे समवदता शेक इमरान पहुँचे आम जंता के बीच जी हाँ हम आम आदमी के बीच पहुँच चुके हैं जी हाँ यह वही आम आदमी है जो चौक चौराहों में बैट कर चुनावी चर्चा करते हैं 2018 विधान सबक चुनाओं में मद्दान हुआ मद्दान के बाद गाओं की राजनिती क्या होती है इसी चीज को समझने हम ग्राम पंचाइट परशदा पहुंचे है यहाँ ग्राम पंचाइट परशदा एक घनिया बादी वाला चेतर है और यह गरिया बंचिले के बलाग फिंगेश्वर में आता है यहाँ की जन्ता चौक चरोहों में आपको असानी से देखने पर मिल जागा और सबसे बड़ी बात है कि आज यहाँ पर सब्ताइक जो बजार है वो है तो यहाँ लगभग दूर दिरा से ग्रामिन आते हैं और यहाँ सबजी खरीते हैं लेकिन दूसरी बात अगर आपको बता दे यहाँ पर चुनावी चर्चा बेहदी खास तोर पर होता है और यहाँ ग्रामिन यह तै करते हैं कि 2018 विधान सब्त चुनाव में किसका पल्ला भारी है कौन जीत के खरीब है इनी चीजों को समझने और गाव की राजनिती को समझने हम जनता के बीच पहुँचे हैं तो आईए हमारी चर्चा का सुरुआत करते हैं यहाँ पर महजूद पहुँच सारे ग्रामिन हैं बहिए ज्यादा तर देखे हैं चुनाओ 2018 चुनाओ में मदान हुआ मदान के बाद क्या चर्चा होता है गाव में क्या चर्चा हो रहा है किसको पल्ला भारी है जह तर लोग शर्त लगाते हैं वही चर्चा चर्चा पल्ला भारी लग रहा है जुँउं जितेगा पंजा जितेगा पंजा पिताओं पहुत दोड़ा बताओं आच आप चोछोर और चुना हो गया है मतान हो गया है फिर प्या क्या चर्चा होते जैसे कई लोग बोते सर्थ लगते हैं कई लोग लौक मैं इस चुनाओं के बारे में महौल किवाई ? की पढ़ेगा? क्या यह चर्चा है आम लोगों के बीश होता है? होता है और और क्या चर्चा होता है? तो यह बाइसाब उपसर पंचे राम पंचाथ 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 को रहा है कि हमारे तरफ दबा है जो इस साल का जो लाहर चाहर रहा है वही कांग्रेस का ज्यादा मंद्यांतर में चाहरा है बहुत सारे लोग यहां पर मौजूद है जैसे अच्छा आप क्या ना मतागा आपका मोती राम साहू साहू जी क्या चर्चा होता है जैसे मतान हो गया जो माहूल है नया वो सब धान के उपर टिपेंट है बोनस के लिए और सब चिला रहे है किसान कांग्रेस की सत्ता पलंतना कांग्रेस की सरकार आने चीत weten कि अवरुषा है पूरा भरुषा है चोति का बढ़ने कर दाव कर ना है ना ना पर थे पूराने से थो पूराने लूग यहां पर मौजूद है आप दुकान क्या चीजिक के दुकान कैनेत्त है रचीस कुमानी साही ड़याना लोगों क een चर्चा हो रहा है कि चुनाऊ माहॉल है इसलिए बोल रहे हैं कि कोई आदमी बो रहे ही भाजपा जीतेगा कोई बो रहे कांगरेस जीतेगा मालूम में क्이 जीतेगा अभी तो जारी है यह लेकिन अब किसका पाल्ला भारी देखो तो रमन कहीं है तो एक देख सकते हैं मातराम जो है बढ़िया मस्तिया पर पखोरे बना रही है और उनके मदद कर रहे हैं आपको क्या नाम है काका काकत पल्लबारी में तरा आज है तो तमाम लोग आप पर मुझूद है सब अपने अपने तर्क लगा रहे हैं और सब अपने तरफ से दावा कर रहे हैं जैसे कि बुजूर्गा महिला को आप दख सकते हैं अठीए थोड़ा दर्फ आज हैं जहाँ पर मुली की सबजी बेच रही हैं मातराम मतान करें को डाले हैं मैं काकर शोट लागा थे कौन जीति और यहां कि है कातना के मुली बेच अधी यह क्या यह रूपे कुराई पे चैस तर्स नहीं नीजै प्यांड मतारे सब़ा के मुली बेच रहे है सम कब से बेचा था सिला जिला यह बजूर्ग महिला है जो यहां पर मुली सब्जी बेच वही है और भी तमाम जैसे लोग है यह जैसे भाई साहब है यह आपका दुकान है जब लोग आते हैं तो जैसे मतान हुआ है विदान सब चुनाओकली किस तरह के चर्चा होता है वह लिबाद अभी तक निसुना मैं फिर भी जैसे पॉआंग्रेस का पल्ला भारी है तो भाजपक है कसम से निसुना है तो क्या लगते हैं आपको टॉआ को अधिन वह कोई मतलब नश्याद में हैं अच्छा मंगाई का मोना चाहिए बड़ाबर है आप पो लगते हैं हाँ कैसे नहीं बड़ी हर चीज की रेट बलाथ हो थोड़ा तो आपको क्या लगतीस बार को सरकार से क्या उम्मीद करते हैं जो भी नहाँ सरकार बने तो क्या उम्मीद करते हैं? किसानों का कर्ज माफी और वगरा वगरा हाँ सब कर देना ची हाँ पेटोल लाते हैं पहले से महंगा है कि कम? अभी तू 5 रुपे कम हो इससे लगा थे लेकिन और कम होना ची है? पराबार तमाम लोग यहां पर मौजूद हैं तो विल्कुल तमाम लोग यहां पर मौजूद है गाहों का महल अलग होता है और यह आप देख सकते है बच्चों की टोली देख सकते है जब हम यहां पर कॉरेज करने आए तो बच्चे यहां पर हैं और बहुत ज़्यादा भीड है उस्सा है केमरा को देखके ही चलाओ आगे आजाओ तमाम लोग मोजूद है बच्चों क्या का सोर है जैसे चुना हुआ आप पताओ ना किसका कोई साथ दुकान है आपकोई साथ दुकान है तमाम तरह के लोग है कोई अब से बात कर रहे है कोई नहीं कर रहे है काकरो भी बने कॉंग्रेस के बने भाजपा काम उम्मीद करता है उम्मीद करता है। लोगों का अपना अपना थर्क है अपने अपने तरह से बात कर रहे हैं और आईए दुकान वाले से बात करते हैं ये गाहों के बीज दुकान है चुप चुप थोड़ा सांत रहो बीजा लोग दुकान में आते हैं आजा थोड़ा सा क्या नाम है आपका राजुसेन राजुस तो इस बार आपको लगता है कॉंग्रेस सरकार बना है तो इस दुकान वाले राजु भाई है जो जिनका ये डावा है कि कॉंग्रेस इस बार सकार बना सकती है तमाम लोग से हम बात किये, आगे भी लगतार इस तरह से बात करेंगे लगभग जो जिस दरह से लोगों से चर्चक किये चाहिए वो सबजी दुकान वाले हो और भी अगर बात करना चाहिए सबजी दुकान ये देखो यहां पे काका लगा है बहुत साल होगे बहुत साल होगे जिसे लोग बाग आथे तो काकर पल्ला भारी है वह बोटिंग है अगर बात करें चुनाओं की तो इस बार मद्दाताओं में खुल कर उससा देखा गया और भरपूर बड़े तादात में मद्दाता जो है मद्दान की हैं लेकिन आखरी जो फैसला है कोन जीतेगा कोन हारेगा यह आखरी जो फैसला है यह 11 दिशंबर को यह होगा लेकिन उससे पहले जो गाओं की चर्चा होती है कि कोन जीतेगा कोन हार किस तरह के दावे लगाए जाते हैं वो गाओं में देखने और सुनने को मिला है बरहाल यह चुनावी चर्चा हम आगे इसी तरह चारी रखेंगे और जानेंगे कि मद्दान के बाद गाओं में किस तरह के हालात हैं किस तरह के महौल बनते हैं किस तरह के राजवितिक चर्च लगातार इस दोरे को हम आगे रखेंगे और जानेंगे कि मद्दाताओं के मन में क्या है, मद्दाता क्या सोचते हैं और किस सोच को लेकर वो चर्चा करते हैं।